मेगना पापा आप यहां बस बेटी घर में बात करने वाला था लेकिन तुम आज कल बहुत बिजी रहती हो ना क्या बात है बोलिए वो तुम्हें देखने के लिए एक लड़का इंडिया आ रहा है दीदी मैंने तो पापा से कहा आप इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहती लेकिन क्या करे मेरे भिलाइन क्लियर होनी चाहिए ना इसलिए मैंने ही शादी करवाने के लिए कहा पहचान वाला है अपने शहर का है और देखने में बहुत हैंडसम भी है तुम इतना सीरियस क्यों हो रही हो अगर तुम्हें पसंद नहीं आया तो कोई और ढूनेंगे कम से कम एक बार जाकर उससे मिल तो लो बेटा यह देखो लड़का बहुत अच्छा है त्रेन में ही दुलहन की परीक्षा बिलकुल नया तरीका है ना इसलिए पैरेंट्स ब्लैक मिल करते हैं अहां अच्छली यह उससे तो बेटर है सबके सामने कॉफी पकड़कर वेटर की तरह खड़े रहना मुझे पसंद नहीं है फर्स्ट टाइम वाट आई मीन दुलहे की परीक्षा हां इस तरह से तो फर्स्ट टाइम ही है एक्छली मुझे सिंपल मैरेज ज्यादा पसंद है सच मैं अच्छी मुझे भी पसंद है मगर मेरे डार नहीं मानेंगे धूम धाम पसंद है उन्हें इस तू मच युनों वैसे तुम्हारा नाम क्या है एक्स्क्योज मी बिना नाम जाने दूले से मिलने चली आई एक्छली मुझे इतनी जल्दी शादी नहीं करनी है इसले मैं तुम क्या मेरे लिए अपना नाम बदलेंगे वाइ इस दुनिया में मुझे सिर्फ एक नाम से नाम से रंगा क्यों वो मेरा एक्स बॉइफरेंड है शेमलेस तरो ओ एक नमर का मीच अबीना है इंट्रेस्टिंग कर सकते इसे कभी माफिन कर सकते इसे कुछ फॉर्स्ट मीटिंग एपरिल फर्स्ट फूल्स्टे तुम्हारी मा को पता चल गया है तुम घर से भागाई हो तुम्हें पूरे शहर में ढूणने के लिए आदमी भिजवाये हैं वो कौन है जिसे तुम प्यार करती हो हाँ उसका नाम आदिम है वो काविरी नगर में रहता है हमारा काड ड्राइवर है इस आदमी के बारे में नहीं अपने हीरो के बारे में बोल यह वही है हाँ प्यार किया तो तर्मा क्या तुम्हार करती है यह मैरे लिए बहुत बार हाथ के नसकाट चुका है यह हाँ यार मेरे टैंक फूल बलड से भर दिया है गाड़ी में टैंक फूल कर दिया है मडम तू कुछ करना यार प्लीज तू इससे प्यार करती है सीरिसली अचा ठीक है चल चलो अभी हम यहां पर है सीधे गए तो मैसूर उड़ाएगा राइट गए तो राजा-राजिश्वरी आर्ज है व यहां तुन दोनों शादी कर लेना कैसे लगा मेरे प्लान है अगर तूने उसका प्लान फॉलो किया तो वो कच्चू कनक रत्नमा तुन दोनों के टुक्डे-टुक्डे कर देगे कौन है यह मेरा फ्रेंड है अबे आदिमो तू इसका प्लान सुनकर आगे बढ़ेगा तो इसे कुछ नहीं होगा लेकिन तेरे लेकिन तेरे यह हाथ सलामत नहीं रहेंगे कौन है यह मेरी फ्रेंड है तो फ्रेंड के जैसी रहो जास्ते ओनने का नहीं एक दूंगा ना अकर ऐसा है तो तुम्ही अच् कि अच्छ मरी आठ यहां से सीधा अंदर गय तो बेस्ट कलब है उसके बाजों मंदर में तुम दोनों की शादी होगी यही तो मैंने भी बताया था तूने आर्च के बारे में बताया था आज पका बताया था आज के अंदर से जाना एक कर रहे हो तेरी शादी हुई है क्या क्या मतलब तेरी शादी हुई नहीं और तू दूसरे की शादी के लिए आइडिया देने आई दो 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 बार की एक टेरे जैसे बगबग कर रही थी तो उसका अगला जबा दिया नहीं दूसरी इसके खामुश थी उसे कोई में तूए में तो ज्यादा बात कर रही तो मैं शादी नहीं यह भाग करने वाली शादी कभी भी आ सकते हैं चेजिंग शुरू हो सकती है और तलवार भी चल सकती है यह कोई जानता है लेकिन कोई भी लीग कर सकता है इसके जैसा जो हो अजीब आजमी है अरे सुनना कहा जा रहा है तू अब हलका होने जा रहा हूं तू भी साथ आ रहा है क्या गदा शादी कपला लीग हो का यह सुनकर मेरी पहली लीग हो चुकी है अच्छी उस तरफ हालो कंचुक कानक रत्मा मैडम तुम्हारे पोन का इंतजार कर रही थी इस ड्राइवर के साथ शादी नहीं सुहाग रात भी अच्छे से हो जाएगी अगर ऐसा कुछ हुआ तो वह कोई जिंदा नहीं रहेगा तब मेरे साथ टच में रहो मैं इनके साथ रहकर इंफर्मिशन देता रहूंगा ओके वो लोग कहीं भी भाग ना पाए अधिमो जैसा हमने सोचा था वैसे हो रहा है अभे भाग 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 अरे आदिमो तुझे मेरी तरह भाग कराना चाहिए था ना ऐसे लोड़क कराना ज़रूरी था आदिमो चाहिए तो ना चाहिए प्लाइन में बनाया था तो मुझे फॉल करो ना आपने लीडर को फॉलो करो ना मुझे ज़ोड़के यारा इस तरह आँ इस तरह कान है यारो इसके साथ भाग रहा है कि पूरी जिन्द की भागता रहा है कि बहुत ही मज़ा आएगा इस तरफ जानो अपनी आइटम को बोलना तो भी बात तो सुन इस तरफ गया है जाओ भागो भागो जाओ है सोला जानो अफ लीज काम आट है नो इस तेंपल निस कोई चलो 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 कमार आप्रा आप्रमे अधेर जाब कारेशी चुतर लाए फिर्म johnson कि अधान करेंगे यह क्या कर रहा हो और रहे शाधी उधर हो रही है आजाओ चलो है अधना माथ तुम यहां कहड़ी क्या करें चलो रहा है तुम्हारी माथ चल्दी कि चपड़ी ची एलिया देवो आज जल दी से मंगे सुत्रपांद अपने हाथ परी उसके गले माथ यह इस कैसा लगा यह क्या है शादी के बारे में तुम ही इंफरमेशन दे कर अब तुम ही शादी करवा रहे हो कर लिए क्या क्या या दिए है ओपर मुझा और या क्या जरु से पहले यहां आने की का ज़र। थी और किसी वागवान के फोटू के सामने हार पहनाकर शादी कर सकता था उब काल अगर तूसे कोई पूछे कि तेरी शादी कैसे हुई तो तु कहना की बहुत बढ़ी तो नहीं में बहुत ट्विस्ट है शादी से पहले चेजिंग हुई फाइरिंग हुई टाइमिंग जंपिंग जाना सोच कि सुनने वाले को कितनी किक लगेगी हाँ तुम्हारा दुमाग खराब है क्या अगर पकड़ी जाते तो जान चली जाते तो जीना भी कोई जीना होता है क्या जाधी हो रही थी इसलिए में दुखी थी आपने जो किया उस वज़े से मेरी इच्छा पूरी हो गई ठैक्स भया मुझे मस्त किक मिल गई शुव अगवान की क्रपा से तुम दोनों को किक की प्राप्ती हो अस्तु सुवागरात सुवागरात इस एमेले कनक रतलम्मा को त अंग्रेजों ने हमें आजादी क्यों दी क्यों दी बोलो ताकि हम अपनी मर्जी से जी सके अपनी मर्जी से उड़ सके अपनी मर्जी से शादी कर सके तो मारी पसंद के लड़कें से ही शादी करना यह कोई कानून है क्या तुम कर रही हो फैमिली बलात कार अरेंज अत्या आपको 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 पता चला पिछले तीस सालों से मेरी उसकी दोस्ती है बस उसे किक मिलनी चाहिए उसके लिए वह कुछ भी कर सता है सब्सक्राइब है उसके बारे में सुनते ही मुझे शौक लग गया तो उसके साथ जो रहेगा उसका क्या हाल होगा सोच कर देखो सिंदगी में दोबारा उससे कभी नहीं मिलूंगी ऐसा सोचा था लेकिन फैर से उस आदमी से मुलाकात हो ही गई वो भी मेरी बहन की वज़े स तो यह से प्यार करती है यह बहुत बड़ा पागल है यह कहां मुलाका तो इससे दूर से देखकर प्यार किया है अब तुझे मेरी हल्प करनी है नहीं तो मैं अपनी जान दे दूगी कहां मिलेगा वह भी श्री रंगा ओ गुड मॉर्निंग सर्व वेरी गुड मॉर्निंग जॉइन करने के बाद एक ही महिने में बड़े-बड़े मोबाइल कंपनी के साथ तुमने हमारी कंपनी को कॉम्पिटीटर बना दिया वेल डैन मैं काम चोड़ रहा हूं सेर बहां बट वाई तुम जैसे तैलेंटेड आदमी को यह कंपनी नहीं छोड़ना चाहती बताओ तुम्हें क्या चाहिए कि की क्या है तो मेरी बेहन आपसे प्यार करती है क्या कहा तुमने तुम्हारी बेहन मुझसे प्यार करती है वह खुब्सरों देखती है फिर तुम्हारे जैसे बगवाल देखती है पहले मेरी बात सुनों कि हाँ बलो बलो उससे तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं बता है इसलिए तुम्ह मेरे बारे में पता है क्या। हाँ पता है चाहे फ्रेंस हो चाहे पैरेंस हो सब एक है तुम बोलो कमान कमान मैं चाहती हूं कि मेरी बेहन तुमसे नफरत करने लगे तुम्हारा नाम सुनते ही वह चड़ जाए इतना ही इसके लिए इतनी एमोशनल हो रही है तुम जैसे अभी आम निकाला है तुम तो इसको बस्तूरत कह रही थी जानू अगर तुम्हें उससे प्यार था तुमसे डारेक्ट आके कहना चाहिए था ना बीच पे यह कबाब मेहट्डी कहां से आगई अले मेरी जान तुम कितनी अच्छी लड़की हो तो फिर तुम इस म अधिमो को स्विविंग पूल में धक्का देकर मार दिया था मैंने अभी तक इसकी बॉड़ी भी नहीं मिली है यह नहीं बताया तुम इसे जम पागल है क्या है कि एक लड़की के प्यार में पागल हूं है और उसके साथ शादी करने का डिसाइट के लिया मैंने किस बदनस जाओ तो तुमारे लाइफ एक दम सटल लाव यू ए लेसन वान टू थ्री ब्लास्ट नहीं हो मेरा है तुमारा प्यार सेट करने के लिए कहा तो तुम्हें अपना ही प्यार सेट कर लिया मैं क्यों पढ़ूंगी उसके पीछे हां तो जानती नहीं है वो बहुत बड़ा च तुम्हें यहीं चाहिए था ना अब देख मैं क्या करती हूं मेरी बात नहीं मानेगी तो पश्टाएगी वो अपनी मीठी मीठी बातों से तुझे फंसाने की कोशिश कर रहा है समझी मुझे फंसाएगा ना और तो तु तुझे क्या हाँ डेयू हमने सोचा था कि लड़क कुछने कुछ तो करना होगा आप भतायों कि उसका क्या करना आप मार दू से मार दू से येस येस और कितनी देर्द गूरता रहेगा तू मुझो खोल भाई अब तो अपना मुझो खोलो मराठी में बाद काट मला मराठी माहितना है अब बोल तो रहा था बस इतनी ही आती है कर दो इसकी मौत का गाना बजा तुने गाने के लिए बोला था ना तो ने उस दड़की को आई लव यू पूछने वाला तू कौने पर लड़की बहुत है तेरे लागे का लड़की है क्या है कि कैसे मर्द हो तुम यह सब मिलकर तुम्हें ma और तुम इसका पैर पकड़ रहे हो ची शर्म नहीं आती सॉरी कह रहा है तू अपने आपको मर्द कहता है तुझे को लिए पंद्रा हजार रुपे दिये थे वह आपके सेकंड सेट अप के लिए एजस्मेंट किया है तुझे मारने के लिए चाकुल आई थी ये भी किसी काम नहीं आई भाई उन लड़की इसे सुना रही है और ये एंजोई क्यों कर रहा है मुझे तो लगता है ये पागल है मुझे भी लगता है अब इसको मार के क्या फायता पैसे तो मिल गए है अब दाट टेकिन चल गाए निकल यहां से थारूट गई पेकार में टाइम इस्ट हो गया तो सुनो भे दिया हुआ कबड़ गया क्या हिसाब बराबने हुआ हिसाब करेगा हम अब मेरा चेहरा क्या देख रहे हो जाओ मारो उसे चोड़ा ले अब क्या है तरी स्कीम और इसके बाद मैं हॉस्पिटल में भरती हो जाता तो लड़की को मुझसे सिंपेती हो जाती और वो मेरे प्यार में पड़ जाती और यह बात मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं है कैसी लगी मेरी बंपर स्कीम बहुत अच्छी है आठाए अ पुल्गे का बढ़ियो है तो उसरी के सामने मुझे इतना मारा तो उसे वापस कौन बलाएगा तुम्हारा पाप तार अच्छी है नहीं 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 आठाए नहीं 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 मुझ काथ जो पीछे से वार कर रहा है मैं जानना चाहता हूं कि वहना है दो रहा है उ पागल हो यह ना भो यह जरूरी नहीं है के कम लग रही है यार जो भीया आपको घ्ली vita प्लीज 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 यह सब देखकर तुम मेरे प्यार में बिल्कुल मत पढ़ना है प्यार तुम्हें चीक कहो थू कहो कुछ भी कहो मुझे सब चलेगा मैं सिंसेरली तुमसे प्यार करता रहूंगा नहीं तो फिर किकम हो जाएगी अके स्टुपड सुनाओ फूर ओ सु कमिएच कमान बहुत अच्छाय लग रहा सुराव प्लां किसे ने बहुत सों चूटी काठे मुझे और स्कूली बढ़ना ही। अगर उन लोगों के पता चल गया ना तो आपके चेरे का नक्षा ही बदल जाएगा उसे तुमने कुछ पूछा अच्छा क्या बोलता है पता ही नहीं चलता ठीक से समना ही नहीं देता लेकिन काम की बात मुझे ठीक से समझ में आ जाती है चल रहे बेटा देखो तुम्हारे पहले जाओ आप क्या लाइन माने जाएंगे आप क्या अंदर का काम अगर मा को पता चल गया तो चपल से मार खाएंगे वह तब बाहर जाके बाद में करना पहले जाओ चलो बेटा यह हुई ना बात इस इस तब बेस्ट प्लेस व बिरियानी यहां अक्सराथी रहती हूं बहुत इस्टी होती है तो बिरियानी में गुर किसने डाल दिया यहां का कुक कॉन है नमस्ते मेडम वह मैं हूं यहां नाय जॉइन हूआ हूं वराइटी रहेगी सोचकर बनाई कैसी लगी आपको अरे यह मैंदे के आते से उपमा कॉन बनाया भाई मैंने बनाया सर कैसा ल टूरो मैं जहां भी जाता हूं तुम मेरे पीशे चली आती हूं क्या तुम उसे प्यार करती हूं मैं तुम्हारे अलावा किसी से भी प्यार करोगे तुम यह काले पीले कैसे भी चलेंगे तुमको यह ऑलवाला कियों मुझे तो यही पसंद है ऐसी बॉड़ी वाले को प्यार करोगी तुम जिंप वाओंगी इस बटले को प्यार करोगी तुम हिस पहरा दूंगी इस पीट का क्या करोगी पीट लाई पोगर वाईंगी तर्ली शो इंटेलिजेंट आपका नाम क्या है हल्वा क्या किक दी तुन्हें अब जरा देख मैं तुझे कैसे किक देता हूं बटले तुन्हें अभी जबना पेट कम करना शुरू कर दिया हूं बटला नहीं हलुआ हलुआ राज अपसे लड़की को देखा दो उससे परिशान किया दो मार मार के बरता बना दूंगा तुझ मैं यह लड़की तुछ से प्यार करेगी है मेरे जैसा कलर है क्या मेरे जैसा मामल इंसान नहीं है आपको पता है सर आपके एक लुक से लड़किया बेहुर शोकर गिर जाते हैं अभी सापका नौकर बन जाता हूं उस लड़की के बारे में आप जो इंफरमेशन पूचेंगे मैं पटा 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 दूंगा चलिए सर उस लड़की से बात करके उसे उ लड़की के लिए बहुत सारी लोग कॉमपडिशन में इस कार में भी कोई केक में लेगी क्या सर बाइक पर ले जा रहें आप लड़की को और अचानक आपने एक जोरदार ब्रेक माइक वीली वीली सूपर है यह बाइक तो तुम्हारी है क्या मेरी फिर तो ठीक है तुम कसे जाओगे मेरे पास कार है ना किसकी दोस्त आपकी है कैसी लगी बाइक एकदम कमाल है सूपर कम से कम हंड़ेड की स्पीड प्रेमेंटें कोई भी नहीं है जो मेरा कुछ बिवार पाए कहां घुसा पड़ा है तुझे बजाने के लिए कोई दूसरा नहीं मिला था क्या क्या उसने नहीं दिया और लाइसेंस घारी मेरी नहीं है तो अरे नहीं कुछ नहीं किया आप नहीं मार दिया इसे मार मार कर प्लिस टेशन लेकर आपके हाँ जोड़ता है जो मैं मांगूंगा मुझे देगा बिल्कुल दूंगा आप आपके तो देखिए दो जो मुझे चाहिए थी वो मैंने ले ली है पुली स्टेशन में गई हुई गाड़ी शमसान में गई हुई बॉड़ी यह दोनों कभी वापस नहीं आती तुम चिंता मत करो मैं उसे जहन्नुम में से भी ढूंड कर उसका कचूमर बना दूंगा नमस्कार साहर मैं आपके लिए वेटिंग और आप मेरे लिए पूरा गाओ सर्चिंग मेरी एक बहुती चोटी सी इच्छा है सर बस किसी भी केस में फिट हो कर दो दिन पूली स्टेश सब्सक्राइब करने के लिए मजबूर कर रहे हैं इसमें केस कैसर अगर केस बनाना तो ऐसा होना चाहिए कि जमानती नहीं बहुत ही खतरनाक तरीके से मुर्डर हो गया लिख लीजिए सब्सक्राइब करने के लिए राइफल रेड़ी करो लाठी में जल्दी से मिर्ची पाउडर लगा कर तयार करो आजाओ सब लोग जल्दी से आजाओ मैं कपड़े उदार रहते का वाई अड्रेस मत पूछे मेरा सर मेरे पिताजी जहां रहे ते मों मत पूछे सर प्लीज सर लगता है यह अपने पापा से डरता है तुम चुपरो तुम मेरे पिताजी को पैदा किया है अभी तक तुने केस नहीं बना यह चोटा केस नहीं है छेड़ चाड़ का हो या भीड़ भाड़ का हो जहां मिलता वहीं एंकाउंटर करना अरे सच्वें यह तूसी का बाप है हुआ तो नहीं देखे बेटा तो में था पाप तो नहीं था पाप तो नहीं था तो तो नहीं था तो अब एच्वें पार दिया तेरी सब्सक्राइब कर दिया कर दिया कर दिया अपने बेटे को जान से मार देगा क्या है यह यह जो सब्सक्राइब अबर्ना पता गिर गिर गया नहीं अब बेटों ने तो मुझे कहीं का नहीं छोड़ा अब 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 वो हो रही मेरी गल्फ्रेंड मैं मैं उसे बात करता हूं बेटी बाप बेटे को इस तरह दारू पीते देखकर तुम गबराओ मत मैं ज्यादा दिन तक जिन्दा नहीं रहूंगा मुझे कैंसर है हाट कैंसर है बेटी बसकाल या परसोता कि मैं रहने वाला इसलिये इसलि यह देकर जीने चे दाव डबक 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 ऑफ़ाइए बडबक पापा तो पकड़ बड़ी खिलाडी है तो महां देखकर पापा एक जूस बेटे के लिए एक पैग है मेरे पापा बहुत बड़े एक्टर हैं पुलिस सेशन में देख लिया था और मेरा ये दान स्टाइल देख के मेरे प्यार में पढ़ दाना प्लीज ए भागवान क्या है ये साथ किया है आए जो जो बात में बात पहुंचा देनाा थे ड्रेंक्स यदा गिर हैं तो हम्हें इस इड्रेस पर पहुंचानाIV इना घ विए जो दॸ्ट गूरान क्या घ खी है। oh god what a crazy character what a father what a son okay so you have dropped the father's son actually wait I guess I will not drop the father's son am I right oh papa one more pack please mommy will make a pack pager pager family I love it पीता है इसकी वजह से मेरे पती भी खराब हो रहे हैं इसे पागल समझू लेकिन ये पागल नहीं है कोई काम नहीं जानता हो ऐसा भी नहीं है एक दिन मेरे पास आकर बोला मुझे काम मिल गया है फिफ्टी थाउजन सैलरी है बताया भगवान का दिया जला कर उनका शुक्रि इसे लाइफ में सेट करना चाहती हूं लेकिन इसके बारे में जानकर इसे कौन लड़की देगा हम कहीं उनसे लड़की ना मांग ले इस डर से हमारे जिश्तेदार भी घर नहीं आते इसे लाइफ में सेट होता देखना चाहती हूं एक माह हूं ना और कर भी क्या सकते हूं एफ वैसे तुम्हारी शादी हो गई है आउंटी मुझे यह बिल्कुल पसंद्ड़ नहीं है तो इसे तुम घर जोड़ने के लिए क्यों आ गई हां अमें मुझे तो वह प्लकुल पी पसंद्ड़ है तो मैं उससे तरह सेव्द और गुण आच आपको इस इनसान पर या तो गुस्सा होगा या पर प्यार होगा पर मुझे उससे दोनों क्यूं है उसे प्यार करने जैसी मेरे अंदर कोई फीलिंग ही नहीं है क्यूं है इसा हां मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूं मैं कुछ सुनना चाहता हूं मैं किसी का मंडर करना चाहता हूं पर म कंफूजन होता है एसे गुर क्यों रहा है चल निकल यहां से आंके निकाले। अगा लुगा चलिस गुल जा मैं क्लीनिंग कर रही हूं डिस्टर्ब मात करो बात क्या है वो बोलो तुम्हें देखता हुं तो चिकनी चमेली गाने की करीना तुम्हें इतना जादा काम करने की क्या जरूरत है कितना मेहनत कर रही हो तुम यह पेट यह बटला मैं तुम्हें कोई खुशी नहीं दे पाता हूं मेरी बात मानो आज तुम माई के चली जाओ तुम्हारी जैसी जवान ब्यूटिफुल लड़की को कोई हैंडसम जवान से लेनी चाहिए और सणो मना जया करना चाहिए अब मैं तुम्हें तयावर्ण देता हूं ह्वाकोई जाजा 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 जाजोद मीं अब तो कुछ में करके इसका मडर ही करना पड़ेगा हम क्या करूं आइडिया दूद में पॉईजन मिला कर वो ही सुसाइड नोट लिखी है ऐसा लिखूंगा मुझे बहुत पेट दुखता है दर्द सह नहीं पा रही हूं जिन्दगी से परिशान हो गई हूं इसलिए जहर पी के मर रही हूं वह जहर वाला दूद पीदे ही तड़ा तडब के मर जाएगी और उसके बाद पेड में रसी बांद के उसे यहां तक लाके उसके सर को रसी में फासा के और ऐसे कर्च दूगा आपा ओड़ा एवा इसलि हमेर मूद दें पाड़ा खेळा वं-खेचिया आख कर अधेर रहले उसमानिम्हां इनना ट्या प्र horrific कान्य। मयलीस टावअ जरिशा हाँ हाँ Watt किकु लड़की सूपर है तुम्हारे लिए थोड़ी ज्यादा है हाँ हम यह पकड़ो यह पैसा तुमारे डॉनेशन के लिए थेंक्यू तो मुझे कुछ बोलना चाहती हो और मैं तुमसे कुछ सुनना चाहता हूं क्या बोलू आई लव यू कहे दो ना जाने मन तुम ते री तो रोज भाई पुराने तरीके आजमा के मुझे पठाना चाहते हो मैं परिशान हो गया तुमसे कितनी एक्सपेक्टेशन रखी है मैंने तुमसे पर तुम किसी कांके नहीं हो यूसलेस पर दो एक बार सिफ एक बार आई लव यू बोल दू ना प्लीज तुम म और प्यार होना अलग बात तुम मुझे बहुत पसंद करना और लोग करना दोनू अलग अलग बात था इसने तो मुझे कंफ्यूज कर दिया किकु मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूं थो पसंद करना बिल्कुल पसंद नहीं आया तेरी वल्या से मैं इतने दिनों तक हॉस्पिटल में रहाँ छोड़ोंगा नहीं तुझे भाई अरे यह कुकु कौन सी भाशा है समझ में नहीं आ रहा है तुम्हें भाशा आया नहीं आये तुम्हें लिखना होगा पढ़ना होगा भाई यह लैंग्वेज तो हम कैसे भी बम लगा देंगे देंगे उसके साथ इसे भी लगा देंगे यह तो ही है पैसे बहुत लगेंगे नाव प्राब्लम दस लाग एडवान टिन लग्स टैंक्यू फोटो नहीं चाहिए अल्ड़ेडी मेरे पास है है मैंने तुझे जब फोटो दिया था वह फोटो तो ब्लैक है हाँ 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 कलर जिरुक्स करवाया अरे यह बात तुझे पहले ही बताना चाहिए था ना कुछ भी करके कर देंगे लग्स लगता इस बार उसके काम तमाम हो जाएगा मेरी कार कीज पी साथ में है पहले से लेकर भागना है अरे यह गाली लेकर कर आ जा रहा है बॉब लगात है क्या अरे दस लाग देकर उसने खुद अपने नीचे बभ लग वा लिया पीछा करो तो मुझे कबाड़ वाली बाइक पकड़ा कर फुद फर्स्ट क्लास एसी वाली गाड़ी में घूम रहा है चल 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 जल्दी कर नीचे उतर चल अभी निकल ले चल निकल रहा है कि नहीं उन द्राविंग सीट पर मेठोंगा तब इस गाड़ी के वेलू भी बढ़ जाएगी जी लिए जीस उदसे नहीं इस कमिने को अटाआवाँ था पुलिस वाले को बॉम से उड़ाएगा तू सर मैं नहीं अब मैं तेरे नीचे बॉम लगा कर तुझे चांद पर पहुचा दूंगा अगर किसी के बच्चे लाइफ में सेटल नहीं होते तो पेरेंस चिंता करने लगते हैं लेकिन आप है कि कि उसी को सपाउट करते रहते हैं आप ही बताईए अंकल क्यों इतना वह अपको उस पर वो मेरे जैसा नहीं है बेटी इसलिए एक्चुली मैं बचपन में इंजीनियर बनना चाहता था हाला ठीक नहीं थे इसलिए बैंक में काम करना पड़ा जो मुझे पसंद नहीं था आदमी जीवन में कुछ मिस करता है वही मेरे साथ भी हुआ यह सब के साथ होता है मेरे बेटे के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए वो जिंदगी में जो चाहता है उसे वो मिलना चाहिए जो काम वो नहीं जानता है उसे वो छोड़ देता है अभी जो करने गया था वो उसके ला करने वाले हैं नहीं यह लीजिए देखो बेटी जानती हूं मेरा बेटा नालायक है लेकिन एक बात तो सच है वो तुम्हें बहुत चाहता है तुम हमेशा उसके साथ रहोगी ऐसा मुझसे वादा करो करू बेटी तुम उसे इतना टेंशन क्यों देती हो वो ठीक से खाना भी पसंद और प्यार के बीच में क्या फर्क है इसी बात को लेकर वो परिशान रहता है उसके मन की शांती के लिए जाकर उसे दो बातें कर लो जाओ बेटी क्यों नहीं आ सकती हाँ हाँ आ सकती हो जाकर उसे बात करो पहले तो अक्यले पीछे पड़े थे अब पूरी फामिली मेरे पीछे पड़ गई है पापा कुछ नहीं बेटा कुछ नहीं चलो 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 पापा और यह क्या कर रहा हो तो मैं पूछ नहीं हो अगर ममी बापा यह नहीं होते तब बताई नहीं मैं पूछ रही हूं लामberry क्या बनना चाहते हो तुम लामें लाइफ में डॉक्टर, लॉयर, सॉफ्ट्वेर एंजीनियर, पुलिस ओफिसर, पुलिस ओफिसर, बनना चाहता था, तुम्हारा टालन्स सॉफ्वेर एंजीनियर जैसा, पर तुम्हारी फिजीक पुलिस ओफिसर जैसी है, मुझे पुलिस ओफिसर बहुत पसंद है, तुम उ मैं उससे नहीं मिली थी और नहीं उसने मिलने की कोशिश की लेकिन मेरे कहने पर उसने जॉब जॉइन कर ली यह सुनकर मुझे शौक लगा उसके काम पर जाने से मैं बहुत खुश हो गई और उसके बाद मेरी पूरी लाइफ ही बदल गई प्यार में पढ़ने की वह कि मेरे पीछे पीछे गुमता रहता था और मैं भी जान बूझ कर नहीं कहती थी कुछ भी कहो एक लड़के को पीछे खुमाने में बहुत मज़ा आता है वैसे मैं इतनी जल्दी तो नहीं कहना चाहती थी लेकिन आखिर में वो दिन आ ही गया वो तुम्हारे लिए सही करती थी आंकल पर उसके करीब आने के बाद उसके बार में पता चला कि वो बहुत ही अच्छा इंसान होना ही काफी नहीं है जिन्दीगी में और बहुत सारी चीज़ें महत रखती है उसमें मुझे ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा जिससे मुझे वो परफेक्ट लगे ऐसा कभी अपने माबाप की बात नहीं सुनी सिर्फ मेरे लिए से मेरे मिया आंकल अभ उसने जॉप जोईन कर ली है और अब वह नं लगा कर काम कर रहा है मुझे अपने प्यार प्यूरा भारूसा है और रूस से बींस्यादा उस पर बारूसा है उस चंब पहले जैसा नहीं रह कि अच्छुस्ट स्ट्री रंग के रूप है यह लफ देख पर जोब वह लोग बाग दिद विट रिवीक पहले जोड़ कर गया थ्री वीक्स यह है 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 कम आई तुम यहां पर अरे मुझे किसी ने बताई नहीं कि तुम आई हो वह क्या है ना जहां मैं जॉब कर रहा था आदमें उसे उदार पैसे मांग रहा था यह प्राइविट जॉब ऐसे ही होता है एक दम खूण चूज लेते हैं आज मैं बाद बिजी था यह नो बस करो और कितने दों तक जूट पोलोगे हां तुम्हे मैं पताछल गया बागवान का संब थोड़ीद्यर में बूलता ये करो थोड़ी दर में बूलता वह करो नर्क थी वह जगे नर्क में काम करना था मां तुम्हारी पसंद के करना नहीं किया यह मेरी पसंद की जॉब लिस्ट में था इसलिए क्या सिंपल ठीक है और सुछग के छोड़ी केक नहीं मिलें कब मिलेगी तुम्हें ये केक पता नहीं मैं भी ढूंड रहा हूं नहीं मिलेगी कभी नहीं मिलेगी तुम कोई काम करने के लायक ही नहीं हो अंकर ठीक कहते हैं तुम जैसा इंसान जिंदगी में कभी नहीं बदल सकता मैं ही ये बात समझ नहीं पाई और तुम पर भरोसा कर मेरा बॉइफ्रेंड क्या करता है डॉक्टर है लॉयर एंजिनियर वेटर एट लीस्ट प्लीन इन सवालों का तुम्हारे पास कोई जवाब नहीं है अगर कोई यही सवाल मुझसे बूछेगा तो मैं क्या जवाब दोंगी बताओ कुछ मत बोलना सालेंट रहना लाइफ में लोग अपनी पसंद का काम करते हैं नहीं मुझे नहीं पता लेकिन मुझे जैसे आङेणे बढ़ते हैं कितनी और मुझे नहीं नहीं पता कि अरे इतनी इमोशनल बात क्यों करा यह दो मेरा कैरक्टर नहीं है डेकर मैं आ जाता हूँ बहुत दिनों से तुम्हें एक बात कहना चाहती थी मैं और तुम भी वही बात सुनना चाहते थे मुझ से पर ऐसे समय पर बोलना पड़ेगा यह कभी नहीं सोचा था और यहकोडना लाइफ बोलो बोलो करके मेरे पीछे पड़ गाय तो आज मैं कहरही हूं आज पर पर बात कहते हैं पर आज मैं अलग होने के लिए थी इन जाती नेवर ने ओन वाग जाती यह पर आज ने देकना के लिए नहीं जाती और उसके बाद मलेशिया है मुझे एक साल हो गया मैं उसके बाद उससे कभी नहीं मिली वो अभी भी खुद को ही सही समझता है पर गलत है न हां या मुझे भी इस तरह के कैरेक्टर वाले लोग पसंद नहीं है कि यूर राइट क्या तुम अभी भी उस लड़के से प्यार करती है नो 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 तुम्हें बताना चाहती थी इसलिए बताया यहां आने से पहले मुझे शादी में इंटरस्ट नहीं था लेकिन अभी मेरी सोच बदल रही है तुम्हारा इस तरह से बातें करना मुझे बहुत यह तुम से शादी करने के लिए मेरी तरफ से हां है और मेरी तरफ से हां आर यू शुर येस वेरी शुर ऐसे अलग के लोग सिर्फ तुम्हारे शेहर में ही नहीं रहते तुम्हारे सिंदगी में भी कोई आया था क्या आपको आपकी कहानी में किसी से प्यार हुआ है मगर म मेरी कहानी में मैं उस character से नफरत करता हूँ हां इंडिया में most successful police officer हुआ है मैंने बहुत सारे case solve करके बहुत सारे criminals को रास्ते से हटा दिया department में कोई भी नया joint करता है तो उन्हें मेरे काम की और मेरी sincerity की मिसाले भी जाती है चोरों से लेकर माफिया तरह, बिंदों से लेकर टेररिस तक सब का ख्योल खत्म कर दिया था मगर अभी भी एक चोर ने मुझे डिस्टर्ब गाए एक नहीं, दो नहीं, पूरी 14 चोरों की एक 150 करोल रुपए लूटे है उसका केस गवर्नमेंट में मेरे हाथ को सबा रहा है वो ये क्यूं कर रहा है? पता नहीं कहां रहता है? पता नहीं वो कैसा दिखता है? वो भी किसी को दो रहा है आखिर वो चोर है कौन? आज तक वो किसी को दिखा नहीं और वो पूरे स्टेट में लूट कर तबाही मचा रहा है इस राज्य का ग्रेह मंत्री हूँ मैं इसलिए मैं तुम्हें फूल पावर देता हूँ उसे गिरफतार कर इस फाइल को प्लोस करो और पहली चोरी हुई जुलाइ में पांच को हुई में भी चोरी हुई मंत्री लोगों ने जब कभी भी उसके बारे में बयान दिया तो उनके घर में भी चोरी हुई है मेरा अंदाजा अगर सही है तो उसका नेक्स टागेट यहीं कहीं है कौन है वो वो आप हो मैं यह कैसे कह सकते हो तुम आज सुबह ही आपने टीवी पर उसके बारे में इंटरव्यू दिया तो तुम्हारा अंदाजा सही होगा यह कैसे हो सकता है प्रूफ करो मेरा अंदाजा कभी गलत नहीं होता यह सुपर्रंगा झाल झाल हाई पार्टनर मैं जानता था तू मुझे फोन करेगा पार्टनर अबे कौन है तेरा पार्टनर तू ही है मेरा पार्टनर अरे तुने चोरी में मेरी वदद की तो पार्टनर हुआ न तेरा हिसा भेजू क्या पार्टनर तू मुझे अपना पार्टनर बना के बहुत बड़ी गल्ती कर रहा ह। वह क्या है कि जब तुने मेरे हाथ में गोली उतारी थी, उसी वक्त तुमेरा पार्टनर गया था ए अगर मैं तेरा पार्टनर नहीं होता ना, तो बंदूग की गोली सीधे तेरे सीने में उतार दी होती, मैंने उस गोली को जान बूज कर तेरे हाथों पर नहीं चलाई होती क्या बात है पार्टनर, आक्चोली तुझे मेरे बारे में कुछ पता नहीं है एए एए चोरी करना तेरा प्रोफेशन नहीं है तू तो ये मज़े के लिए कर रहा है क्योंकि किसी को चैलेंज देना तुझे पसंद है ना कुछ नया बोलना पार्टनर नया बोल तेरी बाड़ी मेरा मार सह नहीं पाएगी किसी पिटी बात मत कर कुछ नहीं बोलना नहीं एए एए तेरी बातों में मुझे ओवर कॉन्फिडेंस नजार आ रहा है तुझे कोई पकड़ भी नहीं पाएगा ये सोचना भी मेरे पार्टनर ये तो मेरा स्टाइल है तो कुछ नहीं बात बोलना मगर एक बात हमेशा याद रखना पार्टनर तु मेरे कितने भी पास रहे लेकिन मुझे कभी पकड़ नहीं पाएगा ए तु मुझे बहुत परेशान कर रहा है तुझे अरेस्ट किये बिना मुझे चैन नहीं मिलेगा कैसे करेगा पार्टनर मैं किस तरह रहता हूं तुझे पता है नहीं पता है मैं कहा रहता हूं पता है नहीं पता और मैं किसके घर पर चोरी करूंगा पता है नहीं पता और मैं कैसा दिखता हूं यह पता है नहीं पता लूजर लूजर वाव इंट्रेस्टिंग गाई नॉट एनिमोर वाई तुम तुम्हारी स्टोरी वाने करेक्टर से मिलना नहीं चाहती हो लेकिन मैं मेरी स्टोरी के करेक्टर को मिलने के लिए बेकरार हूँ मलेशिया आने का मेरा एक ही मकसद है उससे अरेस्ट करना है क्या हाँ मुझे पता है उससे पकड़ना इतना आसान नहीं है मगर मेरे पास एक क्लू है लूजर यही है उसका दिया हुआ क्लू ये क्लू डिकोड करने के लिए मुझे दो दिन लगे लूजर को उल्टा करके पढ़ोगे तो R3507 होता है ये सिर्फ एक कोड़ वर्ड नहीं है जिस फ्लाइट से वो मलेशिया आया उस फ्लाइट का नमबर नहीं अब वो मलेशिया में ही है इस बार मेरे हाथों से उसका बचना नामुमकिन है उसकी परचाई को भी मैं पहचानूँगा एक्सकूज में प्लीज ये अड़स आपको पता है नहीं आपको पता है मुझे भी नहीं पता है वन, तू, त्री, नव विल दे गेम स्टार्ट दीदी, दीदी अग्राचुलेशन्स, नेक्स्ट विक तुम्हारे इंगेजमेंट फिक्स हो गई है अरे वो छोड़, तेकर भी अंजान जैसे चला गया कौन? और कौन? वो किकू रंगा किकू रंगा यहां आया है यह संकर तू इंग्साइटिड क्यों हो रही है वो फिर से मेरी लाइफ बरबाद करने आया है वो वही तो है ना? नहीं कोई और तो नहीं कोई और नहीं हो सकता नहीं अच्छ से वोड़ा Mr. Srirangnath, we got complete information from Indian Government I will give you full support from my department to catch the criminal Thank you Mr. Kumar You are welcome Anything else? I should have a good news Mr. Anand, what's your inspiration behind becoming a police officer? justice delayed is justice denied and I believe in instant justice that's my inspiration reason for visiting Malaysia मेरे पार्टनर के लिए मैं यहाँ हूँ did you find him? definitely वो मुझे मिलेगा मैं उछे ठोन निकाला any failure so far? I don't know the meaning of failure so far but I'm not a loser I'm not a loser hi partner Ranga Shree Ranga पेपर में interview एकदम मस दिया तुने क्या देख रहा था तु हाँ what a photo जनिक फैस मैंने सोचना था कि तु यहाँ शादी करने के लिए आया है लेकिन तु तो मेरा दिया हुआ code loser break करके मुझे पकड़ने आया है हाट्स आफ super अर्जेंटली तुससे मिलकर मैं तुसे हाथ मिलाना चाहता हूं मिलाएगा क्या बूल पाऊं सर पर रखेगा फिर भी मुझे नहीं पकड़ पाएगा थैंक यू पार्टनर पेपर में मैंने जो न्यूज दी थी उसे पढ़कर तु मुझे कॉल करेगा यह मैं जानता था अब तु फस गया है मैं मैं आप लूजर यू आप लूजर यू आप लूजर शूपर किक्दिया पात्नर है दो शूट रिट रिट कमार वाला है कर अप लूजर वाला तीदी, तूम इतने उदास क्यों हो मजे कुछ समझ नहीं हुआ यहा I told you, I told you कब, कब, कब Hey यह इंडिया से आया हुआ एक स्पेशल केस है सर पर ज्यादा चोट लगने की वजह से ब्लड क्लॉट हुआ है पेशेंट हैं पेशेंट लॉस्ट लॉस्ट इस मेमरी पार उसे उब्सवेशन में रखा गया है तुम सब को उसकी बहुत केरफुली देखाल करनी है दॉक्टर लिकमिंग जाइफ़सेंट सब्सवेशना लॉस्ट इंडियों उतार कर चमोट इस चमन दो दो दिनो तुम लॉस्ट इमरे पेशेंट को किसी ने अंधि तेंशन हो रही है अगर में पेश्ट से नहीं मिला तो मुझे गुच्छा आजाएगा तो मेरा बड़ जाएगा उसके बाद का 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 अबाद मैं ने प्रोब्लम मैं विकनेस आ लोस्ट माई पेश्ट हाँ हाई डॉक्तार आवाई यू वाई फाइन कि यह वेट इन में बैक मैं पेशंट इस तरह से बात कर रहे हैं इस नौटर मतलब अभी हम जिसकी बात कर रहे थे यह वही मेमरी लॉस्ट पेशंट है वह भी इसी हॉस्पिटल में पेशंट बन कर हैं को कि थेना रहे हैं हम ढूतों है बॉबल तरह नहीं हैं हमुआ कए कीया है लोक यह एक रहे लिख सेलेँ आरैंश पारताया थे दो यह लज़ा इस नहीं प Eli 5 कि बेक 돼 किया है है क्या है कि तुम सामने रहा थेकि एक कर थेुमरी मैमरी लॉस कंट से अट उल्च में उल्च अब तक हम तो तक तुम तो इस शो में हिस अफपिटल का भोल गया था मैंब भूरा मलेशा को में मतलम पंचाने यह तुद मतलम अच Remember अच्छर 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 घर अच्छर शत्राइब पार विखन्छी पर आपके ने पर अच्छर्टर अच्छर एहे रिचुछ ऑब रात अच्छर अच्छ अच्छ स्विक्ति कंडिशन गैसे से असुण। मंच लगभी दाउट होता है मैं पेशेंट हूँ, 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 मैं इंद स्टेफ मेन को जो डॉक्टर बनाते में सच में पैशन बन गांगा आखर इस हॉस्पिटल में क्या हूरा है take a यह जब फुट्र गोली वाइड़ वड़ाग ब्री प्रीटि फुलेडी अ अब उसे पुराना कभी कुछ भी याद नहीं याद आएगा अभी उसने मुझे मर तो मुझे सब याद आ गया ऐसे ही उसे दे और नाइट मारते रहोगे तो उसे सब कुछ याद आ जाएगा अजिव एद रहे प्रोब्म प्लीज कम रहें हैं सब्सक्राइक अज़टाः को प्लीज कम याद रूम समजगे न ne अबया या अबया ओपंआएपंआएट वेरी नैस सबीज में दूनажи-दी याद ओऊ क्या हुआ इतनी टेंशन क्यों ले रही हो इसा कुछ नहीं है कि करके उड़ता रहता था इसे लिए उसका दमाग बिलकुर खा लिया हो गया है अब मुझे रिलाक्स लग रहा है वो मुझे दिस्टर्ब करेगा इस बात की बहुत टेंशन थी बट अब जाकर मुझे रिलीफ म नहीं है जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था उसे भी ज्यादा इंटलिजेंट ब्यूटी हो तुम क्यों मेरी बात मानोगी प्लान सी फ्लॉप हो तो प्लान बी रेडी है वट इस प्लान बी पेशन्ट और बैन पजार्ट इसका मतलब यह मेमोरी लॉज सब भूल जाना कोई बीमारी नहीं है सब कुछ भूलकर खुशी से रहना यह है राज्यू अरे जगली बिली है क्या पुरी तरह से काट काया बॉप्रे क्या रही थी उसे चंद से माड़ा तीन याज क्या कह रहा था वो सब भूल गया तो उसकी लाइफ चुछ था और प्यार करने के बार करने के बार भी वह फुरुश है मार दियाना चोड़ दो उससे उसे एसे नहीं छोड़ूँगी मैं उसके सामने ही श्री बच्चे लोग शादी के लिए मान गए बहुत अच्छा लग रहा है मुझे जिन्दगी में इतना कुछ कमाया है लेकिन आज जितनी खुशी मिली है उतनी कभी नहीं मिली थी इसके लिए तो यह पार्टी अच्छा आपका दामाद तो यहीं सेटल होगी है कहां है तुम्हार इंडिया के पुलिस इंस्पेक्टर के कार के नीचे बॉंब रख दिया एक लड़का लड़की के कारण यह सब हुआ था अगर पकड़ा जाता तो पुलिस वाला मेरा बैंड बजा देता इसलिए यहां सेटल हो गया क्या आपके खामोश क्यों है अरे जोग मोल रहा था भा इंडिया मेरे इसी नड़के के साथ प्यार था अगर मेरे ससुर को पता चल गया तो मुझे एरो प्लेन में चला के धक्का देगा उसके बाद इंस्पेक्टर हाँ यह क्या वहां उन दोनों ने प्यार किया यहां यह दोनों शादी करने वाले हाँ वह इतना सीधा नहीं तो वह यहां जरूर आएगा जरूर एक्सक्यूज मी कौन है यह एड्रेस बता सकते हैं प्लीज यह है आपका नाम राज परकाश राज कब आता हूं मुझे खुदी पतानी चलता थांक यू यह तो मुझे पहचानी नहीं पाया अब इसके क्या काम है आइम गजनी कब क्या करता मुझे पता नहीं होता थांत सिर नुए नुए यह है मैं अब इस बिला फ्रेंड है इंदिया से हाई ए है शे रंग कश रंग है यह थालो हाट कळी पैनाव गर हाथ नहीं मिलाव अगा अगर तु तो मैं भी मिलाऊंगा पार्टनर बेचारा इसकी यादाश चली कही है ट्रीट्मेंट के लिए हुआ है हाथ से हमारे साथ ही रहेगा ओके बाबा ओके हम सॉरी सॉरी क्यों सर वो जो डबा वाली पास्टेंस है उसको भूल कर प्रेजेंटेंस में खुश हूँ यहां तुम पाकल हो गया उससे लाग कर अपने घर में रखोगी क्या प्लान है तुम्हारा मेरा ब्लान यह है बताता हूं अबे हुले कौन है तु राज हलवा राज इंदिया में मेरे साथ प्यार का नातक करके यहां मेरे पुलीस जीजा को चॉकलेट खिला रही है यहां पुराना सब कुछ भूल के लगता है ब्लैंक हो गया है इसने वह मुझे पहचार नहीं पाया अब एक कीको अब देख दरे सब क्या करता हूं दगेम स्टार्ट्स ना कि एक किको तु पुराना सब कुछ भूल गया ना मेमरी चीप सब इरेज हो गई है अब मैं तुझे देता हूं किक यह एक साफ है और यह गया कुंडा क्या है प्रिकाश नहीं जगा है ना नीद नहीं आ रही है सच्छी कहूं तो मुझे भी अकेले में बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है आजा बागल में आजा थोड़ी गर्माट रहेगी आपको कोई तकल अब तुम नेचे कुछ भी नहीं पहना है क्या ओ यहां पर मैं अज़ा है अगर मैं कपड़ पहला तो बिछे नहीं नहीं आती अगर मैं प्रकाश मलेशया में ठंड भाहत रहती है तुम पास आजाएगा थोड़ी गर्माहत आजाएगी अरण देवी अब आपी लोग कि अपता अर्फ क्याा बता हुआ तो कपड़ा पहनता नहीं दूसरों को भी कपड़ा नहीं पहन देता है अच्छी हगा अमेशा मुझे परेशान करता है तुमसे कुछ नहीं होने वाला अब मैं अपने स्टाइल से हांलिल करूँ है वो देखो यह जो आपको कैसे बुल सकता हूं उसे पहचाना मुझे नहीं पहचाना तुने बोला फ्रेंस फ्रेंस तो मेरी साथ चलो ना कहां चलें बताती हूं चलो ना इसे तो रात में मैंने वह समझा था यह तो दिन में भी है सचका हूं तो हम दोनों सर्फ फ्रेंस नहीं है हम लवर्स हैं हो ही नहीं सकता मैं नहीं मानता मानना बड़ेगा वो कैसे तो मैं गड़ तो कैसे यादा थो एक साथ पूरा बता दो ना और तब ऐसा हूँ की तब क्या हुआ सब भूल गया था मैं यही समझीजी न तुम लेकिन मुझे सब कुछ याद है कहां तक याद आया इसने यहां तक बताया वहां तक मुझे याद है अरे कंटिन्यू कहां पोलो दीदी तक है कि यहां याद आरा है याद आ रहा है याद आ रहा है याद आ याद आ गया है उसने मेरी बाइच ज़्या भाइब वह देखने में पट्ला पेट निक्ला वाए उसके कौन है वह यहां नहीं हों कहां जा रहे हो तुम से बचने के लिए लेकिन तू हल्वा के जैसा नहीं है हल्वा वो हल्वा तेरे जैसा दिखता है कहां पे वो बाइक तुमने उससे पागल से क्यों प्यार किया पता नहीं पर मैं उससे बहुत नाराज हूं और वो जो कुछ भी कहता था उसमें कुछ नया नया सा लगता था और उसकी किक मुझे बहुत बहूद अच्छी लगती क्या तुमने उससे इतना प्यार किया था हाई इतना प्यार किया था और हमालत क्यसे हुए पता है तुमने अभी से अलग होने की बात क्यों कि नहीं पता लेकिन उसके अंदर तुम्हारा जो केरेक्टर है ना सूपर है वाग एकदम सूपर है क्या यह कैसा ट्विस्ट दे कर चला गया आपने बिल्कुल सही का था सर वैसे ब्रेसलेट बैंगलूरू जूलरी शॉप से दो लोग उने परचेस किये वह परचेस करने वाले दो लोग कौन है मुझे उनकी पूरी डिटेलस बेजो एक डिजीपी साब ने परचेस की है और दूसरा एक लड़की ने खरीदा है सर लड़की ने खरीदा है मुझे लेकिन डिलेवरी जहां पर की गई हो उसका ड्रेस है हमारे पास ओके उस एड्रेस पर जाकर उस लड़ ईशेर जाने के क्या जरूरत थी? वो जब भी काम से रेजाइन करके आता है तो न उसे सुना देती हो अब जब वो सिंसियरली काम कर रहा है तो उसे करने दुझ न स्वाथी जी हैं क्या स्वाथी? माफ किज्ये इस नाम का कोई नहीं रहता यह लड़की कौन है ये लड़की इन्होंने एड्रिस यहीं का दिया है देखिए हम लोग इस घर में साथ साल से हैं इस लड़की को इस घर में ही क्या इस एरिया में भी कभी नहीं देखा है मैंने उस लड़की को नहीं जानती हो ऐसा क्यों बोला तुमने तो क्या वो मेरे बेटे को छोड़ कर चली गई मेरे बेटे के साथ हमेशा रहूंगी ऐसा प्रॉमिस क्या था उसने ऐसी लड़के के बारे में मैं क्यूं बताऊं नाम भी ठीक से नहीं पता है किस लिए ढूंड रहे हैं क्या पता मुझे वह बकवासा फ्लाश बैक नहीं चाहिए मैं इस समय प्रेजेंट में बहुत खुश हूँ एक दम खुश हूँ आ लाव यू आ लाव यू हां क्या चल रहा है यहां पर मैं बजाती हूँ यह लड़का मेरी बात की नहीं सुनता है मुझे देखके ऐसा लग रहा है कि वह जान बूच्च के ना तक कर रहा है वह यहां ऐसे खड़े क्या हो जाकर पूछ हो ना मुझे उसके उपर डाउट है अच्छा हल्वा यह क्या हो तुम्हें यहीं तो हो ना मैं यहां हूं तो यहां नहीं हूं दूसरी जगह हूं तो यहां हूं ऐसा लग रहा है अरे जल्दी कुछ करो हल्वा प्लीज अगर तुमर तो यह कपडा उठाक है मुझे मार दाख अब कभी ने तुझ में मेरा चेहरा देखने की ताकत है क्या मेरे लाल तुछे कौन डरता है हलवा तो तेरी आदास्त नहीं गई नहीं मुझे सब याद है बता देता हूं सब कुछ इस नलकी को बता देता हूं तूने बीवी को जान से माने का प्लैन बनाया पुलिस इंस्पेक्टर की कार में बम लगाया नकली पासपोर्ट पे मलेशा आया तू यह सारा का सारा रिकॉर्ड मेरे पास में है जा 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 यह सब क्या है बहा है अभी छो चल रहा है वो गेम अच्छा है ना जुशू हुआ हाँ अब मेरे लोट पेशन आइक हाँ ऊसका कोई मेमरी लौश नहीं हूए साइलें क्यों सर दिस इस होस्पिताल क्यों मारा नंसेंस रासकल उसे मेमरी लॉशा नहां मैं दॉक्तर हू गो कि यहां दो साल पहले क्या हुआ था उसे कुछ भी याद नहीं लेकिन उसने मुझे सब कुछ बता है कि यहां क्या क्या हुआ था कुछ बता है कि मैं डॉक्टर हुँ उसने तीन मिनट के बाद यह बात मुझे बता है यह तुम्हें पता चल गया है लेकिन यह बात उसे मत बताना नहीं तो वह मेरा बैंड बजा देगा किसी कुछ नहीं बोलुक्त पेशेंट वेर इस मैं पेशेंट वेर इस माय पेशेंट सब्सक्वोमजे सारी याद आगी है उसकी याददास के बारे में चोड़ा मुझे तो अपूरा फ्यूचर याद को इस मूट मैं क्या घृत नहीं हम लोग नहीं खेल रहु है गेम उसने सब्सक्रान दर्शक है सब लोग मुझे ही डाट रहे हैं भगवान तू यह क्या कर रहा है तू सामान ने आदमी नहीं है उस मेंटल आदमी को तूने मेंटल डॉक्टर मना दिया सही सही बता और कितना गेम बाकी है मुझसे बर्दास्त करना पड़ेगा अभी तो सर भी बाहर नहीं आया है अभी तो आने पर तुम्हें एक शौकिंग नियूज बताऊंगा तेरा जीजाज इस चोर को ढूंड रहा है ना माना कि वो मलेशिया आया है लेकिन इंडिया में रेगुलर्ली चोरी करता था अचानक से साइलेंट कैसे हो गया चोरी छोड़ दी किया और ये डिसेंबर 16 क्या है डिस अगर उसने चोरी करना छोड़ दिया है तो फिर ये टागेट क्यों बताया एक्शली उसके चोरी का मकसद क्या है ये पता करना होगा इस बार वो मलेशिया में आखिर किसे लूटने आया होगा अगर वो लूटेगा तो किसी एनराई को ही लूटेगा वो इंडिया से अगर वो यही गए रहा है झाल शेली थो ये झाल लूटने आखिर औरक वो लूटने खरवए ये प्सक्रव कर दोटने आखिर से लूटने में आखिर वे एक्शली है Yes? I am a police officer. Can I see the CCTV footage? कर दो कि अदुर कि लिए्ट अच्छी कि अब दो ठक रहते हैं इप्स्सकतल्न अबादे अबस्तल्ट अभी अबस्तल्टm अबस्तल्ट इंद आप रहते हैं अबसे अपन से लिए मान उब सकता है अबसे जम्योटन आगाओ तुझे हमेशा ड्यूटी की ही पड़ी रहती है क्या यहां आने के बाद भी उस्चोर के बारे में ही सोच रहा है मुझे यह बता तुझ यहां लड़की देखने आया है या फिर उस चोर को पकड़ने अगर तुझे कुछ हो गया होता तो इतना सिंसियर आफिसर आपको कहा मिलेगा और आप उपर से उसको डांट रहें अरे इन पर तो हमें गर्व होना चाहिए सर रियल यू आर वेरी ग्रेट आपके अंदर जो फायर है आपकी जो परसनालेटी है अगर आपने उस चोर को पकड़ा और उससे टॉर्चर किया तो ए नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा अब आप इंतजार नहीं करेंगे कल के दिन अच्छा मुहरत है मैं सोच रहा हूं इंगेजमेंट कली कर देते हैं एक मैने पहले ही फिक्स हो गई थी इंगेजमेंट अगले हफते करेंगे इंपॉर्टन्ट बिजनस मीटिंग है यह क्या सर मीटिंग के बारे में सूच रहे हैं बेटी की शादी से बढ़कर मीटिंग इंपॉर्टन्ट है क्या आप उसे कैंसिल करवा दीजे ए चुप रहो एक तो तुम्हें आधा याद रहता है और आधा नहीं और बकवास करने म आगे हो ठीक है सासूर जी अगले हफते एंगेजमेंट फिक्स कर दीजिए था एंक्यों अरून बेटा वन मंथ बैक मीटिंग फिक्स की मिनिस्टर मीटिंग इन मलेशिया यह मीटिंग कब फिक्स हुई है पता करो अब हलवा तू यहां बैटकर क्या कर रहा है अरे बाप रे तुम कभी कभी कैसा करते हो मुझे समझ में चुक्त के लिए क्लिए पलिस के सामने कर दोंगा मैं सरेंडर करते ही पुलिस को तेरा नाम भी बता दूगा अच्छा होगा जेल में किक मेलेगी अब मैं क्या करूं भाग जाओ यहां से तु फिर हाँ हाँ मैंने ही कहा आपकी कहाने खतम होने से पहले यहां से भाग जाएए देखो हम दोनों अलग क्यों हुए आज यह तुम्हें सुनना ही होगा मैं नहीं सुनूंगा यह बहुत इंपोर्टेंट है देखो बार-बार परेशान मत करो हां दो दिन बात तुम्हारी एंगेजमेंट है जाकर उसकी तयारी करो यह कैसी बाते कर रहे हो तुम मैं किसी और स मतलब चीटिंग की जूट बोला इतनी से चोटी बात के लिए तुम्हें चोटी बात लगती है हकीकत में क्या हुआ था यह सब याद रहता तो क्या क्या याद रहेगा मुझे तुम्हारे कारण में जॉब करने के लिए और वो मुझे अच्छा नहीं लगा तो छोड़ दि पता है तुम्हें ऐसे क्या को रही हो कुछ याद करवाना चाहती थे ना याद करवा मुझे तुम कुछ बोलना चाहती हो तो बोलो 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 तुम्हें तो कहा था तुम्हें पुरानी बात याद नहीं है अभी तुम्हें बताओ तो फिर यह सब कैसे याद है तुम्हे यह प्रिट्मेंट के लिए मलेशिया आना यह सब हंड़ेट परसेंट है तुमने मुझे फिर से जूट कहा ना यही एक सच है यही हंड़ेट परसेंट शूर है तुम्हारी मेमरी एकदम सूपर है तुम कुछ भी नहीं बुली सब याद है तुम्हीं देखकर तो अब मुझे प्यार के नाम से भी नफ्रत होने लगी है आई हेट यू आई हेट यू तुम यह एक्टिंग कर रही हो ना मुझे दिल में रखकर किसी और से शादी कर रही हो यह आक्टिंग नहीं है क्या मैं तुम्हें बूलने की आक्टिंग कर रहा हूं और तुम मुझे अपने दिल में रखकर भूलने जैसी आक्टिंग कर रही हो ना क्या फरक है इसमें तुम्हारे साथ जितना वक्त बिताया मैंने वही बहुत है मेरे लिए तुम अलग होने के बारे में सूच रही हो ना जो याद रखना चाहिए उसे भूल रही हो तुम अपने आपको धूखा दे रही हो में मिज़े बहुत अच्छांते गहीं अजली आफ एक तुम बात करनी हैं आफ यह पुल्टंट वाटिंग में हो मैं कॉल आग्या पॉल्टंट सबीलेखा पापा अजेश क Weg भी श्यान हा? हलो सर मिनिस्टर का मलेशा का प्रोगाम पिछले में नहीं कन्फर्म हुआ है सर वो इंडियन गौर्मेंट के ओफिशल टूर पर गए है सर सम्टिंग इस रॉंग उसने मुझे क्लू दिया था मलेशा फ्लाइट नंबर मिनिस्टर्स की मीटिंग फिक्स हुई है वो भी मलेशिया में अगर ऐसा है तो उसे मिनिस्टर्स की मीटिंग के बारे में पहले से पता होगा इन लोगों के प्रोग्राम का और उसके प्लैन का ज़रूर कोई न कोई कनेक्शन है मलेशिया में मिनिस्टर्स का क्या काम है? कहीं वो कोई अनोफिशिल काम तो नहीं कर रहे हैं? मिस्टर बनर जी, सर, आपको पता नहीं है कि देश की कितनी इंडस्ट्रीज को बरबाद करके और ना जाने कितने कॉंट्रेक्टर्स से कमीशन ले करके, सरकारी जमीनों का डी नोटिफिकेशन करके, गरीब लोगों के हक छीन कर, ये तीन सो करोड रुपे कितनी मुश्किल से कमाएं? अब इन रुपेओं को मुझे डॉलर में बनाना है, जिसके लिए मुझे बहुत ज्यादा चिंता है इस वक्त मलेशिया में जो स्टार हुटल बनाया जा रहा है, उसका जो शेयर है, उसमें अटज़स्ट हो जाएगा, सर लगता है यहाँ कोई बहुत बड़ी डील होने वाली है, और इसलिए वो यहाँ आया है इतने दिनों से अगर वो यहाँ आया है, तो उसने कोई न कोई प्लैन जरूर मनाया होगा वो कोई न कोई गेम जरूर खेलेगा, मिनिस्टर्स और ससुर जी की भी कोई लिंक जरूर है यानि वो उनके आसपास ही रहेगा, वैसे अभी उनके साथ नया कौन शावल होगा वो नहीं हो सकता, कहीं कोई कड़ी मिस हो रही है हाई पार्टनर, उसके करेक्ट पार्टनर आप ही है सर, हाँ रंगा, श्री रंगा यह मेरा फ्रेंड है, इंधिया से आया है, श्री रंगा अगर तू हाथ मिलाएगा तो मैं भी मिलाओंगा पार्टनर अजब रंगा श्री बंग पार्टनर श्री बंगा बेंसूं बेंसूं के बेंसूं नोग मेसारे हो में सी हारे येंसून बेंसूं भाई और पार्टनर इन क्राइम चोर है तू मेरे लिए पैसा सब कुछ है लाई कर दो झालふ फाफ, विर शां बहुड़ है कर दो हुड़ है चाल कर फेख भाफ फ्पॅश्ट अज़ ढूज है... मbonनी साल ठां कि वाल ऑस वपाल साल बात चूजश पूरी करने से शोबना जन प्लिम प्लिम मैं वफ और में अजर वगार आरे जाम हम अजर कि अजर कर दो खूँ खूँर कर दो आरे खूँरा है कि अन्यां अन्हीं पाराइग। झाल, झाल! हाँ मेरा बेटा चोर है चिक के लिए चोर बना मैं विठ्थल मेरी बीवी सपना मेरी एक बेटी भी है मैं एक प्राइवेट कंपनी में काम करता हूँ मैंने की दस हजार सेलरी सुबा आट बजे टिफिल लेकर बच्ची को इस्कूल छोड़कर भाग भाग कर मैं बस पकड़ता हूँ और ऑफिस पहुचता हूँ शाम को घर लोटने के बाद अपनी बच्ची के साथ कुछ देर खेलता हूँ कभी कभी टाइम मिला तो फैमली के साथ फिल्म देखने चला जाता हूँ फिर मेरे पास जो पैसे बच्चते हैं उसी में हम अपने खुशी ढूंडते रहते हैं यही है हमारी बेटी ही हमारे लिए सब मैं नहीं थी जो अगवार ने दिया था उसी में खुश थे हम अगर माश जब बच्ची की बीमारी के बारे में डॉक्टर ने हमें बताया तो हमें कुछ समझ नहीं आया बस इतना समझ में आया कि ट्रीटमेंट के लिए बहुत खरच होगा और ट्रीटमेंट जल्दी से और हम हमारी बच्ची को खोदेंगे आज मेरी बच्ची अपने बीमारी के साथ लड़ रही है और हम लोग पैसों के लिए लड़ रहे हैं अवे तक जो कुछ भी बचा कर रखा था इनीशल ट्रीटमेंट में ही खरच हो चुका है हाला तब हमारे हाथ में नहीं है हमारे पैसे पुरी तरह से खरच हो चुके है जब हमारी बच्ची को इस बारे में पता चला तो अपने ट्रीटमेंट के लिए वो पैसे जुटाने लगी लेकिन उतने पैसे काफी नहीं थे और डॉक्टर ने कहा कि अगर 24 घटों के अंदर इलाज नहीं हुआ तो हम उसे खो देंगे हमारे पास कोई रास्ता नहीं था उसे अपनी आखों के सामने हम बरता हुआ नहीं देख सकते थे इसलिए उसे अनाथ आश्ट्रम में चोड़कर हमने फैसला किया कि हम स्यूसाइड कर लेंगे हमें गलत मैं समझीगा हमारे पास तो से कोई देने हिता किक्कु येलो तुम्हारे डोनेशन के पैसे किक्कु आंकल मैं मरने वाली हूँ आपको भी पता चल गया क्या इसलिए आप मुझे यहां देखने के लिए आ गए मेरे पापा पैसे लाने के लिए गए है वो जरूर आएंगे उनके आने के बाद मेरा ओप्रेशन हो जाएगा उसके बाद मैं ठीक हो जाओंगी जो भी इजी मिलता है उसमें कीक नहीं होती है ऐसा आप ही कहते हैं ना अंकल वो भी सही है मौत इतने आसानी से आएगी तो कीक नहीं रहेगी मुझे डर लग रहा है अंकल तुम चिंता मत करना वो भगवान तुम्हें बचा लेगा टोनी मेरे साथ खेलना चाहता है लेकिन मुझसे नहीं हो रहा है अंकल अब मैं कभी नहीं खेल पाऊंगे अंकल यह बहुत ही सीरेस केस है चौबीस घंटे में अगर बच्ची का उपरेशन नहीं है किया गया तो इसके बच्चने की चांसेस बहुत कम है मैं अल्रेड़ी इसके पेरेंट्स को बता चुका हूं आपको भी बता रहा हूं सुभे तक अगर बीस लाख रुपे नहीं डिपॉसिट किये गए तो बच्ची का उपरेशन इंपॉसिबल है ठीक है डॉक्टर मैं लेकर आता हूं सर्ष आपको हेल्थ मिनिस्टर के पोस्ट से हटा दिया गया हो मिनिस्टर का पोस्ट दिया गया है देखे अब मैं आप लोगों से माफी चाता हूं क्योंकि मुझे यहां से ज़रा अर्जेंट में जेल के प्रोग्राम में विजिट करना है तुम बोलो क्या हुआ बच्ची का दूसरा कोई नहीं है सर आप मंत्री अगर आपने कुछ नहीं किया तो बच्ची नहीं बचेगी देखो तुमने जो प्रॉब्लम बताई मेरी समझ में आ चुका है अब मेरी बात सुनो देखो सरकार इस तरह से हरे एक के लिए अपना ख़जाना नहीं लुटा सकती सर इसके लिए कोई तो फंड रहता हो ना कहां सरुब कर आचाते हैं मैंposition ने वालों को एक रुपिया किलो चावल देकर आप आलसी बना रहें सर्우 जवानों को नौकरियां बिजली को आप घर एटेंगे और एलेक्शन टाइम पर उसे माफ भी कर देंगे ना सर आप सबको कुछ न कुछ दे रहें सर लेकिन बच्चों को कुछ भी नहीं दे रहें उनने कोई पाप किया है क्या ओ बच्चे लोग वोट नहीं डाल सकते इसलिए ना आप समझ में आया पापा इस गर को बेचने पर कि दस लाख रुपए है इमिजेटली एक चेक बनाई है है लेकिन क्यूं मैं बताता हूं पहले आप नहीं तो बनाई है ना हाँ ठीक है तुने खुद आकर मेरे पैर नहीं पकड़े ना तो दस लाख रुपए क्यों रे तू आकर खुद मेरे पैरों में गिर जाएगा मैंने चैलेंज किया था ना तो फिर बता ऐसे कैसे मैं पैसे दे दूंगी अरे यह क्या कर लाये तो कि ने बहुत बहुत धनिवाद मासे है चलो कि गुरु प्राश्वा गुरु अब मेश्णु गुरु दे गुम मेश्वनाब गुरु अब क्युआश्वनाब और अपनाप अपनाप बस्ष्माप नाप छूह थीजिर ना बाप प्हत्चरों दो हुआ जो जो भरोगों दो हुआ है क्या हुआ अंकल एक बार हास दो ज़रा थैंक यू अंकल आज टोनी का सपना पूरा हो जाएगा अंकल अब मैं भी टोनी के साथ चम कर खेल सकती हूँ न डॉक्टर ने मुझसे खाई क्या मैं भी सकती हूँ यह सुन कर टोनी कितना खुश होगा पता है कि अंकल क्या आपका भी कोई सपना हैर अपना सपना पूरा करने में कोई किक नहीं है अमगर किसी दूसरे का सपना पूरा किया, तो सही की खे. बच्चों के अंदर भगवान का वास होता है, इन सब को देख के यकीन हो जाता है. सर, इन लोगों में से हर कोई बच्चा किसी न किसी बीमारी से लड़ रहा है, सर. मगर ये लोग अपना दर्द भूल के हम लोगों में से किसी एक की जान बचने की खुशी और संतोर से इन लोगों के चेहरे खिल गए है, सर. इन में से कई ऐसे बच्चे हैं, जिन्हें कोई मेडिसीन दिया तो, उनका बचना मुश्किल हो जाएगा, सर. लेकिन कई ऐसे बच्चे हैं, जिन्हें मेडिसीन मिल जाय तो, वो बच सकते हैं, सर. मगर हमारे पास पैसे नहीं है, सर. वहाँ देखिये उसे वो कुछी दिनों का महमान है सर और उसे पता भी है फिर भी उसके साथ रहने वाली एक बच्ची बच गई है इस खुशी में वो खुशिया मना रहा है सर हमारे एक आश्रम में जब इतने सारे बच्चे हैं तो सुचिये इस शहर में इस राज्य में इस देश में कितने लाख बच्चे ऐसे होंगे एक बढ़ सोच के देखिये सर ऐसे सभी बच्चों के लिस्ट मुझे चाहिए हां ये तुझे मजाक लग रहा है क्या एक बच्चे का ऑप्रेशन के लिए परेशन के लिए कंड़ेशन के विद्चा के लिए नहीं कर रहा हूं है अद Spain親 के लिए और इन साए बच्चों के लिए मैं कुछ भी करूंगा उस बच्चे की मुश्कुराहट के साथ शुरू ही उसकी किक एक बात जानती हो बेटी दूसरों का दर्द देखकर लोगों को खुशी होती है लेकिन मेरा बेटा दूसरों को खुशी बांट कर खुश होता है अब तक मैं मेरा बेटा क्या बनेगा, क्या करेगा यही सोस्ता रहता था लेकिन उसने चोर बनकर मुझे सर्प्राइज कर दिया उसके अंदर की इंसानियत बाहर आ गई अब उसे देखकर मुझे गर्व होता है बेटी गर्व और अकर वो पकड़ा गया तो? वो अपने जिंदीगी में जो चाहता है बस वो पूरा हो जाये फिर मुझे कोई फिक्र नहीं अभी वो कहा है आनकल हार गया हार गया हार गया I am a loser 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 कोई बात नहीं हार जाने के इस दुख को तुम अच्छी तरह कवर कर रहे हो एक रियल टूथ बताओं बॉस टाइम लाइफ में हार गया ना इसकी जबर्दस किक लगी है कुछ अलगी किक है बॉस हार गया तो दुख में नहीं करने का सेलिबरेशन करने का मनुष्ट जिस दिनी सच्चाई को समझेगा उसे कोई नहीं हरा पाएगा सिर्फ एंजॉयमेंट किक पर किक ड्रिंक पर ड्रेंक बास तुम्हें भी यह करना ही पड़ेगा बास ओके हैं जा बहुत बढ़िया है तुम्हारी यह फिलोसुफिय बि जानते तुम कौन हो मैं यहां तुम्हें पकड़ने नहीं आया अब तक तुम्हारी स्ट्रेंथ और मेरी वीकनेस दोनों एक ही थे अब तक तुम कौन हो यह मुझे नहीं पता था लेकिन अब पता चल गया है हम दोनों की मनजिल एक ही है तुम्हें अरेस्ट करना और इस के इसे नहीं छोड़ने वाला। तुम्हें प्रूफ के साथ रेड हैंड़ पकड़ना चाहता हूं। तुम बैठे रहो या खड़े रहो, सोए रहो या जागे रहो। तुम्हारी हर मूवमेंट के बारे में मुझे पता रहेगा। तु चोरी करना तो छोड़। अगर चोरी के बारे में तुने सोच भी लिया न। तो तेरे शरीर के एक एक अंध के मैं टुकड़े टुकड़े कर दूँगा। गुड़ लग पार्टनर। 500 क्रोर्स एलेक्शन फंड पार्टी ऑफिस दो पर ठीक बारा बजे कल ही रेड हेंडिट पकड़ना चाहते हो ना पकड़ लेना। अब लगी ना तुझे किक, श्रीरंगा या रंगनाथन देख लेंगे। मिनिस्टर्स हो या मिले। ठीक से चेक किये दिना किसी को अंदर आने मत देना। यहां आने वाले हर शक्स को अच्छे तरह जेक करो। सिक्योरिटी रूल्स फॉलू करो। मैप लेकर आओ। मुझे अभी और इसी वक्त मैप देखना है। अफिसर इपनी टाइट सिक्यर्टी क्यों। पार्टी ऑफिस में टेररिस्ट अटैक के जुकी आई है। इफ़र्मिशन तो मैंने ही दी थी ना। देखो ज्यादा मागोगे तो नहीं मिलेगा। जितना देने की बात हुई है सिर्फ उतना ही मिलेगा। जलो बैठ जाओ बैठ जाओ सारे पैसे गिन लिये ना। मुझे इन पैसों को डिस्ट्रिब्यूट करना है। ये पैसे अच्छी तरह से डिस्ट्रिब्यूट हो गे ना। तो मेरा सीम बना पैस समझो। ऐसा ही होगा। कुछ इना कुछ गरबर जरूर है। जिल जिल जिका-जिका। एक बाद चान लो, इस मंत्र को पढ़ने के बाद जो भी काम करोगे, वो सब पूरा हो जाएगा। हाहा, होगा-होगा ना। पिछली बार जो हुआ वो अदबुत कम था। हाई पार्टनर मैंने कहा था ना कि तुम्हारी हर मूवमेंट पर मेरी नजर होगी गुड बॉइ बारा बजने में अभी आधा गंटा और है अगर तु जबान का पक्का है तो चोरी जरूर करेगा तुझे चोरी करते हुए मुझे अपनी आँखों से देखना है कम एक पुलिस आफिसर को अपने पास बिठा कर चोरी करने में सुपर किक मिलेगी वैसे तुम्हारा प्लान क्या है हाँ जल्दी ही बता दूँगा वैसे बास मेरी वगल में तुम बठे हो तो हम फ्रेंज बन गए ऐसा बिलकुल मत सोचना तुम पुलिस हो और मैं चोर हूँ यह वहां पर पूरे तिन सो पुलिस तैनाद किये हैं समझा तु एक कदम भी आगे नहीं रख पाएगा अगर तु वहां पहुच भी गया ना तो वहां तैनाद सारे पुलिस वाले तुझे गोलियां मार कर तेरा सीरा चल्ली कर देंगे यह सब बलकर आप मुझे टेंशन दे रहे हैं और टेंशन से मुझे सू सारी में करके आता हूं प्लीज बास चलता हूं बास यह क्या बास मुझ पर भरोसा नहीं है अगर नहीं तो आप यह मेरे साथ चलो प्लीज बास एक मिन्ट मैं आता हूं बहुत जोर कि लगी है अगे हलो पार्टनर बास कैसा लगा मेरे गेटपा बहुत है अच्छा लग रहा है नहीं मेरे ओरीजनल गेटपापी जानते है दूसरा कोई नहीं जानता है इसलिए गेटप रहा है बास कमान बास बास आप पर मुझे डाउट आ रहा है उस लड़की के मामले में आप मुझे से रिवेंज ले रहे हैं ना मेरे लिए तू इंपॉर्टन्ट है वो लड़की नहीं मुझे इसी डायलोग सुनने का तो इंतजार था कमान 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 आजाओ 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 इस पैसे को देखकर उस चोर की याद आ रही है अरे अपनी बगवास बनकर उस चोर का नाम सुनते ही मेरे दिल की धरकने तेज होने लगती हैं स्वामी जी पैसे गिन भी लिए और पैक भी हो गए अब डिस्ट्रिबूट कर सकते हैं एक बार बारा बज्जा ने दीजिए उसके बाद अमरित घड़ी आएगी तब तक आप इससे समाल कर रखिए उसके बाद आप समालना चाहेंगे भी तो नहीं समाल पाएंगे मेरा मत मेरे लिए इतने सकंड काफी है तू यहीं बैठा है तेरे सामने मैं हूं इतनी सारी सिक्यॉरिटी है कैसे लूटेगा अंदर तेरी कोई सेटिंग है क्या सब्सक्राइब बारा बज़े तक तेरे पास टाइम है अगर तुने चोरी नहीं की तो मैं तुछे मार दूंगा चल बास चल अभी सिर्फ असी सेकंड बचेंग है सभी लोगों को भीज़ दो हलो हलो बैड मैं बैड मैं कौन है बेतू हलो बैड मैं मनेस्टर तुम्हारे लिए है एक ब्रेकिंग न्यूज बड़ अस्टी सेकंड के अंदर अंदर तुम्हारे सामने हो गय कद भुच्चमतका एक एक स्ट्राइडनेरी मैं तुम्हारे सामने आकर तुम्हारे सारे पैसे चुरा ले जाएगा क्योंकि यह है एक पक्की इंट्रिजेंस रेपोर्ट कौन है भी तू ट्रांसपोर्टर फोर्ट अरे यह क्या करे हो अरे यह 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 कुम्हार यह अईसा सूब इस दो आगी, और शों इस पर आखी से कोया Works की इनल्ग preview यह काभा यह का difficult यह बाती हैs जल्दी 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 तो तू जाए जल्दी बच्चों को बचाने वाले बच्चों को बचाने वाले की एक्स्क्यूज में यह सब क्या चल रहा है किसी भगवान जैसे इनसान ने अपना नाम भी बताय बिना बीमारी से लड़ने वाले बच्चों के लिए हजारो करोड रुपया दान किया है इसलिए इन बच्चों ने उस इनसान के नाम से यह रैली निकाली है यह बच्चे उसी रैली के हिस्से हैं हुआ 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 है ताइट सिक्यूर्टी है पैसे कोई देख भी नहीं सकता और पलक जब काता ही वो चोर हिंदी फिल्मों की तरह आंखों में धुल जोकर पैसे लेकर गाइब हो गया सर्व बगवास बंद करो अपनी अपने आपको पुलिस ऑफिसर कहते हो तुम पर भरोसा किया और तुमने अमें बर्बाद कर दिया किसी बिखारी की तरह हाथों में कटोरा पकड़ा दिया है तुमने सर मैं सारी डीटेल्स लेकर आपकुछ चले जाने के बाद डीटेल्स ले हाई पार्टनर हाई यह डिसमबर सिक्स्टीन के बाद मैं तुम्हें नहीं में लोगा कहा था ना हाज मेरा जाइनिंग डे है बास जो काम मुझे बच्चों के लिए करना चाहिए था वो मैंने कर दिया बहुत ही मस्त किक मिले बहुत ही ठीक है बगर यह यह मेरी लवर के ल इस ऑफिसर के रूप में देखना चाहती थी अब लावर के लिए इतना तो करने ही पड़ता है ना लावर की इच्छा पूरी करने बेभी मस्त केक मिलती है बस है तुम उसके साथ का डिसक्रशन कर रहे हो इमांदारी से फाइल उसे हैंडवर कर दो और उसे तुमने समझा क है ट्रेनिंग में गोल्ड मेडल मिला है उसे और सबसे ही हम उसे जानते हैं चोर के बारे में काफी कुछ जानता है यह ज्यादा टाइम वेस्ट मत करो फाइल उसे दे दो ऐसा कुछ नहीं है सर मैं इसे अच्छी तरह जानता हूं और आपकी सारी जाइदाद आप इसके ना आप सब इसके बारे में क्या सोच रहें मैं नहीं जानता लेकिन जहां तक मेरी बात है जब यह ऑफिसर उस चोर को पकड़ कर मेरे सामने लाएगा तभी मेरे दिल को ठंड़क पहुंचेगी और तुम यह काम जरूर करोगे सर आप 101 परसेंट उस चोर को देखना चाहते हो सर आपने मुझे देख लिया तो समझें कि उसे भी देख लिया हां तो अभी से आप सब को सूपर के